Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. Monday को बात करेंगे mutual fund के एक टॉपिक की, और ये जो टॉपिक है ये आया सैटरडे की वर्कशॉप में, मतलब दो तीन लोगों ने हमसे पूछा जो हमारा पुणे में वर्कशॉप हुआ था, ठीक है, तो उसके ऊपर ये डिस्कशन आया कि Axis Mutual Fund house के जो फंड्स हैं they are not doing well, तो क्या करें उसका, राइट। क्योंकि 2022 में अगर हम देखें मोस्ट ऑफ द जो उनके फंड्स हैं, जो equity funds हैं, तो उन्होंने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, है ना, और काफ़ी मतलब अच्छा मतलब काफ़ी ख़राब रहा है performance mostly with respect to the benchmark and category average. तो अब हम क्या करें उसका, ठीक है, तो ये एक टिपिकल क्वेश्चन आया था। तो इसका आंसर देने के लिए मैंने सोचा कि एक थोड़ा आपको हिस्ट्री में ले जाता हूँ कि एक, एक तो हमें ये समझना है कि सारे के सारे एक साथ फंड्स कैसे खराब परफॉर्म कर रहे हैं एक ही फंड हाउस के, तो उसमें क्या इशू है, ठीक है। एक्सिस का मैं उसके बारे में बात नहीं करेंगे अपन फंड ट्रेनिंग की, but as a under performance की बात करेंगे, ठीक है। तो एक साथ सारे कैसे परफॉर्म अंडर परफॉर्म कर रहे हैं और ये चीज़ पहले भी हुई है क्या, ठीक है। तो इसीलिए I thought कि मैंने सोचा कि थोड़ा हिस्ट्री में जाके आ, हम समझते हैं कि ऐसा पहले भी हमारा किसी और फंड हाउस के साथ हुआ है क्या और ये ऐसा कंसिस्टेंटली होता है। तो बेसिकली अगर हम एक स्ट्रक्चर समझें mutual fund हाउसेस का, राइट, तो most of the big decision making जो होती है स्टॉक्स की, बाय सेल की, वो सेंट्रलाइज्ड होती है, राइट। सब फंड मैनेजर्स मिलके जो है कोई बड़ा अगर बाय करना है, सेल करना है, तो obviously majorly they will decide as, as a group, ठीक है। और उनका जो भी थॉट प्रोसेस रहता है, जो भी उनकी एक इंटरनल रिसर्च रहती है, उसके बेसिस पे सभी वो चीज़ करेंगे। ऐसा तो नहीं है ना कि मैंने ये रिसर्च किया और मेरे को बहुत अच्छा कोई एक अच्छा स्टॉक दिखाया, लगा मुझे कि इसमें एंट्री लेनी चाहिए, तो मैं सिर्फ एक ही फंड मैनेजर को बताऊंगा, मैं सबको बताऊंगा, राइट। और फिर जिसके हिसाब से है कि अगर वो फ्लेक्सी कैप है तो वो अपने हिसाब से एलोकेशन लेगा, अगर स्मॉल एंड मिड कैप है तो वो अपने हिसाब से एलोकेशन लेगा, तो उस हिसाब से अलग-अलग लोग अलग-अलग हिसाब से एलोकेशन लेंगे फिर उसमें। तो ये टिपिकल वैसा ही चलता है। इसीलिए अगर आप एक with in one fund house देखोगे तो हमारा जो portfolio, अ, क्या कहते हैं ओवरलैप का टूल है फंडोमीटर पे, I am sure आपने यूज़ किया है, तो with in one fund house में अगर सिमिलर कैटेगरीज हैं तो देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा ओवरलैप रहता है। तो यही एक चीज़ यहाँ पर हमने देखी कि एक्सिस जो है it worked, it was a very very good performing fund house, right. Last तीन चार साल अगर हम देखें, थोड़ा सा पहले चले जाएं तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। और अब ये वो जो भी उनकी बेट्स जो चली वो बेट्स अब जो है शायद 2022 में नहीं चली, and that's why it didn't perform. But इसका मतलब ये है क्या कि अब मैं उस सबको बेच के और दूसरे फंड हाउस में शिफ्ट कर जाऊँ, राइट। तो ये क्वेश्चन हमें समझना है, ठीक है। और उसके लिए आपको बताना चाह रहा हूँ कि कोई भी फंड हाउस कंसिस्टेंटली लगातार हमेशा अच्छा परफॉर्म नहीं करता है। सबका जो है टाइम जो है ऐसा आता है जिसमें वो अच्छा परफॉर्म नहीं करता है। और काफ़ी सारी बार ऐसा होता है कि फंड हाउस एक साथ सारी स्कीम्स अच्छा परफॉर्म करती हैं और एक साथ सारी स्कीम्स खराब परफॉर्म करती हैं, क्योंकि सेंट्रल डिसीजन मेकिंग की वजह से। तो अब आप अगर चार्ट देखेंगे यहाँ पे, तो मैंने ये एक सिंपल लास्ट 10 साल का कैलेंडर ग्रोथ रेट डाला है इक्विटी जो कि एयूएम है उन फंड हाउसेस का, राइट। तो ये सारे फंड हाउसेज हैं जो मेजर हमारे सारे फंड हाउसेज हैं, इनका 10 साल में कैसे कैलेंडर ग्रोथ है, एयूएम ग्रोथ कैसा हुआ, तो उससे हमें समझ आएगा कि भाई एयूएम ग्रोथ हो रहा है अगर इक्विटी का, इसका मतलब यही है ना कि परफॉर्मेंस अच्छा है मोस्टली, राइट। मोस्टली अगर हम देखें कि एयूएम ग्रोथ तभी होगा जब परफॉर्मेंस स्कीम्स का अच्छा होगा, तभी लोग उसमें पैसा डालेंगे, तभी बेचना भी ईजी होगा फंड हाउसेस के लिए, और तभी एग्जिट्स भी, रिडम्शंस भी कम होंगे। तो इसीलिए एयूएम ग्रोथ एक अच्छा नंबर होता है, इससे पता चल जाता है कि यार अगर एक फंड हाउस का एयूएम ग्रोथ बहुत अच्छा है ना, मतलब with respect to the average, तो इसका मतलब उसकी स्कीम्स का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा चल रहा है। तो ये एक टिपिकल हमारा हाई कोरिलेशन वाला मैट्रिक्स है। तो अगर आप ये देखेंगे तो मैंने बहुत सारे कलर ग्रीन में किए हैं, तो ये ग्रीन कलर्स बेसिकली आर कि जो इनका परफॉर्मेंस इस, इस टाइम उस ईयर में उस फंड हाउस का ग्रोथ रेट एवरेज से काफ़ी अच्छा था, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर दिख रही है। तो अगर आप एक्सिस पे ही अगर हम बात करें जो पहले, तो अगर हम देखें 2013-14 में बहुत अच्छा था, फिर 16 में फिर अच्छा रहा, 17 में भी अच्छा रहा मतलब, लेकिन एवरेज भी बहुत अच्छा था, ठीक है। लेकिन 18, 19, 20 ये जो पीक था जिसमें Axis fund house really did very well. Axis small cap की बात करें, एक्सिस मिड कैप की, एक्सिस ब्लू चिप, राइट, सब फंड्स बहुत अच्छा कर रहे थे। तो ये तीनों टाइम पे फंड हाउस ने बहुत अच्छा ग्रोथ रेट दिखाया एयूएम में, है ना। उसके बाद 2021 was also good, 2022 obviously is not that good, ठीक है। एक तो परफॉर्मेंस भी खराब रहा और नया एसेट अंडर मैनेजमेंट नहीं आया और थोड़ा एग्जिट्स भी हुए होंगे, राइट, तो नेगेटिव रहा तो 2022 में। <clears throat> तो ये टिपिकल है कि जब फंड हाउस का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं आएगा तो ये ऑटोमेटिकली ये चीज़ नेगेटिव होगी। लेकिन इस तरह का पहले परफॉर्मेंस रहा है तो कंसिस्टेंसी अगर आप देखोगे तो कोई भी ऐसा फंड हाउस नहीं है जो कंसिस्टेंटली बहुत ही अच्छा एयूएम जनरेट कर रहा हो, मतलब कंसिस्टेंटली ग्रोथ कर रहा हो, ठीक है, क्यों लगातार ऐसा ग्रो होना बहुत टफ है। अब एक और मैं आपको एग्जांपल देता हूँ यहाँ पे, जैसे मोतीलाल ओसवाल देखोगे, they performed really well in this 4 years, मतलब this is a relatively new fund house, but इन्होंने 2014, 15, 16, 17 में बहुत एयूएम जो है गार्नर किया। इनका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा था, इनके मल्टी कैप फंड, इनका फोकस्ड फंड, राइट, मेरे को याद है बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंसेस थे इनके। तो आप देखोगे इनका एयूएम कितना ज़बरदस्त पड़ा, यस लोअर बेस पे था, नो डाउट इन इट, ठीक है, लेकिन ग्रोथ फिर भी बहुत अच्छा था। उसके बाद परफॉर्मेंस नहीं आया, अभी भी बेस तो बहुत बड़ा नहीं है, बट आप देखो कि परफॉर्मेंस नहीं आया तो एयूएम भी ग्रोथ भी नहीं आया। तो ये साइकिल्स बहुत सारे फंड हाउस में देखने को मिलेंगी आप। अब आप एक और एग्जांपल लूँगा मैं, एसबीआई। ये टाइम था एसबीआई का, एसबीआई तो बहुत बड़ा फंड हाउस है, बिगेस्ट फंड हाउस है इंडिया का। अब ये टाइम था जिसमें SBI blue chip was doing very well, ठीक है। एसबीआई का जो ब्लू चिप फंड था, ये इक्विटी के ग्रोथ रेट्स हैं, ये ओवरऑल नहीं है, तो डेट नहीं है इंक्लूडेड इसमें, ठीक है, तो इक्विटी है। तो ये SBI blue chip was doing very well और बहुत ज़्यादा उसका फंड हाउस। फिर उसके बाद SBI focused also did very well, right, तो उसमें भी अच्छा रहा। तो एसबीआई ओवरऑल अच्छा करा क्योंकि पहले एसबीआई ब्लू चिप से अच्छा ग्रोथ था, फिर SBI focus started doing very well, but ये एसबीआई ब्लू चिप का टाइम है, उसकी वजह से उसका ग्रोथ बहुत अच्छा रहा। उसके बाद SBI blue chip didn't do very well, फिर फोकस ने अच्छा शुरू कर दिया, एंड दैट्स हाउ क्या कहते हैं एयूएम जो है वो ग्रोथ स्लो हो गया एज कंपेयर, ठीक है। तो अब सिमिलरली कोटक आप देखो, ठीक है, कोटक फ्लेक्सी कैप, ठीक है, वो भी मेरे ख्याल से थर्टी थाउजेंड करोड़ प्लस का फंड है, थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का। तो ये टाइम था जो Kotak flexi cap, Kotak multi cap नाम था इसका पहले, तो Kotak multi cap was doing very well, Kotak standard multi cap, right. तो वो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस था, अमेजिंग परफॉर्मेंस। अगेन अब उसकी वजह से 2011 में लॉन्च हुआ हुआ ये फंड जो है वो आज थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ प्लस का फंड बन गया था, क्योंकि इतना ज़बरदस्त उसमें नया एसेट अंडर मैनेजमेंट आया। और वो आपको यहाँ पर दिख रहा है कि उसका इक्विटी का एयूएम जो है ओवरऑल फंड हाउस का वो बहुत फास्ट ग्रो हुआ इन चार साल में। उसके बाद परफॉर्मेंस अच्छा नहीं हुआ तो फिर स्लो हो गया एसेट अंडर मैनेजमेंट का ग्रोथ। तो ये इस तरह का पराग पारिख का भी एग्जांपल देख लेते हैं। देखो आप पराग पारिख लास्ट लगातार फाइव ईयर्स से बहुत अच्छा एसेट अंडर मैनेजमेंट का ग्रोथ है, ठीक है, because of the good performance. Parag Parikh flexi cap जो उनका फंड है वो बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है तीन चार साल में, स्पेशली आफ्टर दो हज़ार अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस में बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया। आ, अभी इतना अच्छा नहीं हुआ है बाईस में, बट ये चार साल में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है and that's why asset under management has grown really really well for that fund house, right. तो ये चीज़ एक साइकिल्स अगर आप देखोगे ये हर फंड हाउस में आती है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि साइकिल चली गई तो अब उसको बेच दो और दूसरी ले लो, राइट। तो अब पता नहीं दूसरे की साइकिल चलेगी नहीं चलेगी, राइट। तो हमें ये भी समझना है, कई बार सिर्फ एक या दो बार ही फंड का एक दो साल ही चलते हैं, कई तीन चार साल अच्छा चल जाते हैं, ठीक है। अब जैसे क्वांट लास्ट तीन साल से बहुत अच्छा चल रहा है, राइट, वो भी होगा इसमें, यस आप देखो, ठीक है, ऑब्वियसली लो बेस तो इसलिए नंबर्स बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रॉर्डनरी है, बट वेरी लो बेस, ठीक है, but still right very very high growth because of the very good performance in last three years, ठीक है। इसलिए क्वांट एम एफ जो है अगर आप देखोगे तो बहुत ही अच्छा हाई ग्रोथ कर रहा है एसेट अंडर मैनेजमेंट में। तो हमें ये समझना है, मतलब मेरा इस थॉट प्रोसेस बताने का आपको यही है कि एक टिपिकल ये साइकिल्स mutual funds में चलती हैं। एक फंड हाउसेस तीन दो तीन साल, एक साल, दो साल, तीन साल अच्छा बहुत कर सकता है, right, and then it may not perform for two three years साथ में, right, and then again it may start performing well, ठीक है, या तो स्कीम या फिर कुछ। तो ये एक टिपिकल साइकिल है। हमें अगर हम ये साइकिल को चेज करने लग गए ना कि ये तीन अब इसकी अच्छी चल रही है, अब उसकी जाऊंगा, उसकी जाऊंगा, उसकी जाऊंगा, तो मतलब we will lose money because it is very tough to know कि किसकी साइकिल कब चलेगी, राइट। आपके लिए बहुत टफ है ये बोलना कि आप क्वांट एम एफ जो है अगली बार भी अच्छा करेगा या नहीं करेगा, ये बहुत मुश्किल है मेरे लिए बोलना, राइट। तो ये चीज़ कि भाई अब, अ, जैसे अब Canara Robeco has doing has been doing well last तीन चार साल की अगले साल भी the performance of Canara Robeco funds will be doing well, right. या एक्सिस जो है इस बार अच्छा नहीं किया तो 2023 भी उसका खराब रहेगा, ये बहुत मुश्किल है हमारे लिए रहना। तो इसीलिए आपको समझना है कि ये we should not chase this kind of things कि नहीं यार एक्सिस में मेरा अच्छा नहीं आ रहा है। तो आपको ये समझना है कि फंड, फंड मैनेजर मेरा जो है वो अभी भी वैसा ही है, उसकी कंसिस्टेंसी ओवरऑल कैसी है, फंड कितना पुराना है, कितना रिस्क ले रहा है, राइट, जो आपका थॉट प्रोसेस है वो अभी भी मैच कर रहा है, राइट। तो I think we should stick, right, unless and the performance is consistently very bad, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू अगर वो टॉप क्वार्टाइल में फिर भी मैनेज कर रहा है एक दो क्वार्टर को छोड़ के, ठीक है, and it is again back in top quartile, तो मेरे को लगता है कि we should not, uh, worry too much and we should continue with those funds, because कोई भी ऐसा फंड हाउस यहाँ पर नहीं है जो सबसे best most consistent fund house जो मेरे को दिखा वो है मेरा ही, ठीक है, लास्ट दस साल में, ठीक है, जिसने टू थाउजेंड मतलब six time seven times actually, um, जो ए यू एम ग्रोथ है वो, आ, ज़्यादा किया है एवरेज से, ठीक है, और लास्ट मतलब जिसमें नहीं किया उसमें भी बहुत अच्छा है। तो ए सर मेरा ही ऐसा है जिन्होंने एसेट अंडर मैनेजमेंट ग्रोथ और वो बहुत कंसिस्टेंसी भी है, I am sure they are the only one in this which is little I think एक आउटस्टैंडिंग, आ, कह सकते हो आप, बट बाकी आप को सबकी यही साइकिल्स हैं, मतलब बाकी जो बड़े फंड हाउसेज हैं, कैन H D F C bank ने तो, H D F C M F ने तो एक भी बार भी ऐसा नहीं हुआ कि their A U M has improved because their performance has not been that great. two thousand twenty two was very good for them दो, अब हो सकता है आगे अच्छा आवे, लेकिन लास्ट दस साल में कोई भी ऐसा एक्स्ट्रॉर्डनरी ईयर नहीं रहा। आई सी आई सी आई जो अगेन नंबर टू है, राइट, एक दो साल बहुत अच्छे रहे, बट अगेन मतलब हम देखेंगे तो वो बहुत ज़बरदस्त ए यू एम ग्रोथ नहीं दिखा, परफॉर्मेंस रहे कुछ कुछ फंड्स के बहुत अच्छे, राइट, बट ऐसा कोई एक्स्ट्रॉर्डनरी फंड आपको नहीं पता है कि नहीं नहीं इसको तो बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्म करा है इसने, या कोई भी ऐसा फंड, अ, एज अ कैटेगरी की नहीं बहुत अच्छा परफॉर्म किया है तो वो नहीं हुआ है, राइट। तो ये भी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी कि कंसिस्टेंसी जो है ये बहुत ही मुश्किल है, और जैसे जैसे ए यू एम बढ़ेगा it becomes more and more difficult, right. जैसे जैसे एसेट अंडर मैनेजमेंट बढ़ता है it becomes more and more difficult to beat the market, because आपका ए यू एम इतना बड़ा हो जाता है कि आप उसको मार्केट के आसपास क्रिएट कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा बीट मतलब बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते इतने बड़े अमाउंट के साथ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, we need to understand those things. इसलिए मुझे यही लगता है कि we should not think too much of changing fund houses and funds too frequently just because दो तीन क्वार्टर या एक साल भी अच्छा नहीं रहा, राइट, किसी फंड हाउस का, तो we should not think too much. I think we should just think कि फंड हाउस ने कैसा परफॉर्म किया है, कितना कंसिस्टेंसी दिखाई है लास्ट में, और होपफुली आगे भी वो दिखाएगा and they will bounce back, ठीक है, एंड दे मोस्टली डू अगर, अ, अच्छे फंड मैनेजर्स हैं और एक प्रोफेशनली रन फंड हाउस है तो। So that is all I wanted to bring this, uh, to you. I hope that you like this and you like this analysis from AMC level. हम ये फंड, uh, फंडोमीटर में एएमसी लेवल इसलिए रेटिंग्स देते हैं इसी वजह से कि एएमसी की रेटिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि ओवरऑल एएमसी कैसी है, how they are ma-, managing their debt या equity, right, fund, fund managers कितने स्टेबल हैं एएमसी के साथ, तो वो सब फैक्टर्स भी we look, uh, in, uh, AMC level analysis जो we do at, uh, in our Fundometer. तो आप ज़रूर चेक कर सकते हैं अगर आपने अभी तक चेक नहीं किया है, राइट। Yadnya कूपन कोड एक्टिव है जिस पे thirty percent discount you will get on Fundometer, अगर अभी तक आपने यूज़ नहीं किया तो। Have a great time ahead दोस्तों।
जय हिंद।